Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे level of critical thinking in nursing, यानी कि critical thinking की क्या कौन-कौन सी लेवल होती हैं हमारी nursing में, ठीक है। तो क्या होती है, एबिलिटी होती है नर्स की क्रिटिकली जो ग्रो होती जाती है जैसे जैसे कंटिन्यूसली हम काम करते रहते हैं, एक्वायर करते हैं नॉलेज को, तो हमारी क्या है जो थिंकिंग प्रोसेस है हमारा, जो critical thinking है वो क्या होती है, डेवलप होती रहती है, ठीक है। तो जो कोटाको और याहारी और जो सेलर थे, इन्होंने 1994 में जो है डेवलप किया था critical thinking model, जिसमें कि तीन लेवल्स थे, that is basic, complex and commitment. ये क्या है, कॉम्प्लेक्सिटी के बेस है, जितना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता जाता है वैसे वैसे क्या है इनकी लेवल्स चेंज हो जाती हैं। हमें भी पता है, हम नॉर्मली देखते हैं किसी का लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 होता है, तो धीरे धीरे क्या होता है वो कॉम्प्लेक्स होता जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे भी है, इनकी कॉम्प्लेक्सिटी के बेस पे क्या है, बेसिक, कॉम्प्लेक्स और कमिटमेंट लेवल्स हैं critical thinking के। तो बिगनिंग में क्या होता है, nursing स्टूडेंट जो हैं वो एफर्ट लगते हैं, उनको कॉन्शियस एफर्ट लगते हैं critical thinking अप्लाई करते हुए। जब हम शुरू शुरू में जाते हैं तो एक स्टूडेंट क्या है, टास्क ओरिएंटेड होता है, उसको नए नए टास्क देखने को मिलते हैं। तो वो जो है, जो भी वहाँ पे nursing प्रोफेशनल है, जो ऑलरेडी nursing ऑफिसर है, वो उसको देखता है कि वो कैसे कर रहा है, कैसे चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर रहा है, है ना, वो उनकी एक्टिविटीज़ पे ध्यान रखता है। तो क्या है, वो ओरिएंट हो रहा होता है उन चीज़ों से और उनसे क्या है सीखने की कोशिश करता है nursing से, नर्सेज से कैसे हम critical thinking अप्लाई करते हैं। उसके बाद नर्सेज जो है अप्लाई करते हैं critical thinking model, इसको हम बेसिक लेवल पे कहते हैं जो बिगनिंग में होता है। उसके बाद जो एक्सपीरियंस नर्स होती हैं वो critical thinking जो है किसी भी सिचुएशन में एफर्टलेसली क्रिटिकली जो है वो सोच सकती हैं। जो क्या है, एक बार आप देखो कि एक आप एक स्टूडेंट हो, आप हॉस्पिटल में गए हो, आपके आगे कोई केस आ गया, तो आप इतनी जल्दी उसको क्रिटिकली जो है असेस नहीं कर सकते, थिंक नहीं कर सकते उसके बारे में, जितनी जल्दी क्या है एक नर्स कर लेगी। तो उस चीज़ को अडेप्ट करने के लिए, उस प्रैक्टिस में आने के लिए जो लेवल्स होती हैं वो होती हैं complex critical thinking and commitment. ये जो लेवल्स होते हैं critical thinking की, ये कुछ इस तरीके से होती हैं। लेवल 1 क्या होती है, basic critical thinking, level 2 क्या होती है, complex critical thinking, and level 3 क्या होती है, कमिटमेंट। अब हम शुरू करते हैं लेवल 1 से। लेवल 1 क्या होती है, बेसिक critical thinking. इसमें क्या होता है कि एक जो लर्नर नर्स होती है वो बिलीव करती है कि जो एक्सपर्ट्स हैं, जो हमारे nursing ऑफिसर्स हैं, उनके पास हर एक प्रॉब्लम का सही आंसर है, वो जो करते हैं वो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो ये थिंकिंग क्या होती है, कंक्रीट होती है और बेस्ड होती है सेल्फ जो रूल्स सेट होते हैं, जो प्रिंसिपल्स ऑलरेडी बने हुए होते हैं उन पे। एग्जाम्पल के लिए हम ले सकते हैं कि जैसे एक स्टूडेंट है वो हॉस्पिटल गया है, तो जो मैनुअल होती है हॉस्पिटल की या जो भी प्रोसीजर्स हम देखते हैं, इंट्रावेनस मान लो कैनुलाइजेशन करना है, ठीक है, कैनुला लगाना है किसी को, आईवी लगाना है, ठीक है, तो स्टूडेंट क्या है प्रोसीजर को फॉलो करेगा स्टेप बाय स्टेप, चाहे पेशेंट को उससे प्रॉब्लम हो रही हो चाहे कुछ हो रहा हो, वो जो उसको स्टेप्स पता है वो उसके हिसाब से चलेगा और अपनी क्या है बेसिक critical thinking जो है वहाँ पे लगाएगा, जो कि डेवलप होती है, रीजनिंग चीज़ें धीरे धीरे क्या हो रही हैं, डेवलप्ड हो रही हैं। तो वो क्या है, एक बेसिक लेवल है कि उसके पास जो उसने पढ़ा है या जो उसके पास मैनुअल है वो उसको देख के ही क्या है, स्टेप बाय स्टेप वो चीज़ कर रहा है। उसके बाद आता है second complex critical thinking. Complex critical thinking begin to segregate themselves from expert. Basic में क्या था, एक्सपर्ट को ही सब कुछ समझ रहे थे, एक्सपर्ट ने जो डिसीजन लिया है that is only right, उनके पास हर प्रॉब्लम का जो है सोल्यूशन है, ये हम सोच के चलते हैं। अब जो कॉम्प्लेक्स क्रिटिकल थिंकर होता है वो क्या करता है, वो अपने आप को जो एक्सपर्ट है उससे अलग करके देखता है, वो चीज़ों को एनालाइज करता है, एग्जामिन करता है, इंडिपेंडेंटली अपने हिसाब से देखता है कि हाँ ये चीज़ यहाँ पे ऐसे हो रही है तो अगर मैं इसकी जगह होता, मैं इस नर्स की जगह होता या मैं इस nursing ऑफिसर की जगह होता तो मैं कैसे इस चीज़ को हैंडल करता, तो वो इस तरीके से सोचने लगता है। तो जो पर्सन की थिंकिंग एबिलिटी है, जो उसका देखने का तरीका है उस चीज़ को, वो क्या है, धीरे धीरे चेंज होना शुरू हो जाता है। उसकी जो एडवाइस जो एडवाइस एक्सपर्ट कर रहे हैं उससे उसकी एडवाइस, उसकी थिंकिंग क्या है, डिफरेंट हो जाती है, अलग हो जाती है। एक नर्स जो है वो सीखती है कि एक नर्स जब सीख रही होती है तो उसको उसको पता चलता है कि हर एक हर एक प्रॉब्लम के, हर एक चीज़ के अल्टरनेटिव्स और बहुत सारे क्या है कॉन्फ्लिक्टिंग जो सॉल्यूशंस हैं वो प्रेजेंट होते हैं। अब फॉर इंटेंस फॉर इंस्टांसेस हम लगा लेते हैं कि एक नर्स है, उसके पास एक पेशेंट है जो कि पोस्ट ऑपरेटिव है और क्या है, लेप्रोस्कोपिक सर्जरी का है। अब पेशेंट कंप्लेन कर रहा है कि उसको इंसिजन साइट पे क्या है, पेन हो रहा है। अगर बेसिक लेवल पे यही चीज़ होती तो हम क्या करते, एक्सपर्ट ने बोला है एनाल्जेसिक्स दे दो और हमने क्या किया, एनाल्जेसिक्स दे दिया, तो वो था बेसिक critical thinking. अब बारी आती है कॉम्प्लेक्स critical thinking की। तो यहाँ पे हम क्या सोचेंगे कि हम कुछ नॉन फार्माकोलॉजिकल इंटरवेंशंस कर सकते हैं जिससे पेशेंट के पेन को रिलीव हो, यानी कि बिना मेडिसिन के कुछ ऐसा करना कि पेन को रिलीफ मिल जाए, ठीक है। साथ के साथ हम उसको एनाल्जेसिक्स भी देंगे पेन के लिए, नो डाउट, लेकिन क्या करेंगे, हम सोचेंगे कि कुछ ना कुछ नॉन फार्माकोलॉजिकल इंटरवेंशंस जो है हम यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये कॉम्प्लेक्स critical thinking में क्या होता है, सॉल्यूशन होता है, उसके बेनिफिट्स और रिस्क भी होते हैं। तो एक नर्स को डिसीजन लेने से पहले पता होना चाहिए कि हाँ अगर मैं ये डिसीजन लेता हूँ तो उसके ये रिस्क हो सकते हैं और इसके ये बेनिफिट्स हैं, ठीक है। तो वो चीज़ पहले से ही क्या है, नर्स को प्रेशर जो है पता होनी चाहिए। थिंकिंग जो है वो ज़्यादा क्रिएटिव हो जाती है और इनोवेटिव हो जाती है, मतलब इनोवेटिव हो जाती है। जब हम खुद पे सोचते हैं तो हमारी थिंकिंग क्या है, ज़्यादा इनोवेटिव होगी, हम ज़्यादा चीज़ें सोचेंगे, ज़्यादा क्रिएटिविटी आएगी माइंड में कि ऐसे नहीं तो हम ऐसे कर सकते हैं, ये नहीं तो हम ये ऑप्शन ले सकते हैं, हमारे पास क्या है, बहुत सारे अल्टरनेटिव ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है। तो जो क्रिटिकल थिंकर होता है ना, वो कंसिडर करता है डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस को जो रूटीन के प्रोसीजर्स होते हैं उनमें, और सिचुएशन को समझने की कोशिश करता है कि अगर ये डेवलप, मतलब ये सिचुएशन अगर कॉम्प्लेक्स हो जाती है तो हम कैसे इसको डेवलप करेंगे, कैसे इन चीज़ों को हैंडल करेंगे। तो इसके हिसाब से नर्स क्या है, बहुत सारी जो है डिफरेंट थेरेप डिफरेंट अप्रोचेस देखता है एक ही थेरेपी की, और second level of critical thinking इसको कहते हैं।
डिफरेंट अप्रोचेज यानी कि आप इससे ऐसे समझ सकते हो कि आपको कोई प्रोसीजर करना था और पेशेंट को उसमें कंफर्टेबल नहीं है उस प्रोसीजर में, तो आप क्या कर सकते हो, उसी प्रोसीजर के कुछ स्टेप्स हैं जो आप क्या है मोल्ड कर सकते हो, उनको थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो कि पेशेंट भी कंफर्टेबल फील करे और आपका प्रोसीजर भी जो है वो हो जाए। तो इस तरीके से सेम थेरेपी देने के लिए हमारे पास क्या है, बहुत सारे तरीके जो हैं वो आ जाते हैं, तो उसको क्या हम काउंट करते हैं कॉम्प्लेक्स critical thinking में, ठीक है। अब उसके बाद हमारी थर्ड लेवल आती है कमिटमेंट। कमिटमेंट क्या है, थर्ड लेवल है critical thinking की। इसमें क्या होती है, नर्स एंटिसिपेट करती है अपनी चॉइसेस विदाउट किसी की असिस्टेंस की, यहाँ पे ज़रूरत नहीं होती। कॉम्प्लेक्स critical thinking में भी हम जो है एक्सपर्ट्स वगैरह को देखते हैं, उनके जो तरीके हैं उनको मोल्ड करते हैं, उनको ही कॉम्प्लेक्सिटी में लेके चलते हैं, लेकिन उनसे हमारी थिंकिंग अलग ज़रूर होती है, लेकिन फिर भी वो हमारे पास होते हैं कि हम अपने आइडियाज़ उनसे शेयर कर सकें। ऐसा ना हो कि हमारी चीज़ें क्या है, हम कोई सोच रहे हैं और वो पेशेंट के लिए उल्टी पड़ जाए, ठीक है, है ना। ऐसा होता ना कि हम बेनिफिट्स के लिए सोच रहे थे और उसके रिस्क आ गए, तो वो चीज़ होती है, लेकिन वहाँ पे क्या है, वो हमारे पास होते हैं जिनके असिस्टेंस में हम वर्क करते हैं। कमिटमेंट में क्या होता है, नर्स जो है वो डिसीजन लेती है, चॉइसेस बनाती है बिना किसी असिस्टेंस के, और उसका, उसने जो डिसीजन लिया है वो उसके लिए खुद अकाउंटेबिलिटी जो है होल्ड करती है, यानी कि वो उसके लिए खुद रिस्पॉन्सिबल होती है। नर्स जो है ज़्यादा कंसिडर करती है कॉम्प्लेक्स अल्टरनेटिव्स को और जो भी प्रॉब्लम होती है उनको पोजेस करने के लिए, यानी कि ज़्यादा अल्टरनेटिव सोचती है, कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको कैसे सोल्व करना है, हमने कोई तरीका किया, हमने कोई ट्रीटमेंट दिया, कोई प्रोसीजर किया, अगर उसका कोई ना कोई साइड इफेक्ट आ रहा है, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसको कैसे क्योर करेंगे, वो चीज़ जो है वहाँ पे आती है, तो वो नर्स उसके लिए भी क्या है रेडी रहती है। तो जो कमिटमेंट लेवल है, नर्स चूज़ करती है एक्शंस और बिलीव्स को जो कि अल्टरनेटिवली जो है अवेलेबल होते हैं और उनको सपोर्ट भी करते हैं, ठीक है। Sometimes action is not act और delay an action until a later time based upon knowledge and previous experience. कई बार क्या होता है कि जो एक्शंस होते हैं वो अच्छ-, वो क्या पता वर्क ना करे या डिले हो जाए उनका एक्शन, जो प्रीवियस नॉलेज है या प्रीवियस एक्सपीरियंस है उसके बेस पे, तो नर्स जो है वो अकाउंटेबिलिटी लेती है अपने डिसीजन के लिए, वो कंसिडर करती है रिजल्ट जो डिसीजन का आया है और डिटरमाइन करती है कि वो रिजल्ट अप्रोप्रिएट है या नहीं है। यानी कि आपने कोई प्रोसीजर किया और उस प्रोसीजर का जो रिजल्ट था वो ड्यू टू, अ, किसी एक्सपीरियंस जो प्रीवियस नॉलेज थी या किसी भी वजह से उसका एक्शन या तो मतलब जो रिजल्ट था वो आया नहीं या फिर वो डिले हो रहा है उसका रिजल्ट, तो नर्स खुद रिस्पॉन्सिबल होती है उस चीज़ के लिए कि उसने वो प्रोसीजर किया था और उसकी आउटपुट नहीं आ रही है। उसके बाद वो कंसीडर करती है कि उसने जो, अब देखो नर्स ने डिसीजन किया है, ठीक है, नर्स ने डिसीजन जो है बनाया है, तो वही रिस्पॉन्सिबल होती है और वही जो है उसको डिटरमाइन कर सकती है, उसको चेक कर सकती है कि उसने जो आउटपुट सोच के वो रिजल्ट मतलब जो प्रोसीजर किया था, जो रिजल्ट उसको चाहिए था वो उसको मिला है या नहीं मिला है। तो ये थी हमारी थ्री टाइप्स की जो है levels of critical thinking, commitment, complex critical thinking and basic critical thinking.